E बराबर एम सी स्क्वायर का दूसरा समीकरण। आइंस्टीन के E बराबर एम सी स्क्वायर समीकरण के अनुसार पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है। तो नया सवाल यह है कि क्या ऊर्जा को हम पदार्थ में बदल सकते हैं? आइंस्टीन का ऊर्जा और गति का संबंध दर्शाने वाला विख्यात समीकरण है। E बराबर एम सी स्क्वायर। यह समीकरण ऊर्जा और पदार्थ के द्रव्यमान का भी संबंध जोड़ता है। यह समीकरण गणित की भाषा में बताता है कि पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है। आइंस्टीन के एक दूसरे समीकरण द्वारा यही दर्शाया गया है। यहाँ m ब्रैकेट वी गणित पिंड का द्रव्यमान है, m सी विराम पिंड का द्रव्यमान है, v पिंड की गति है और c प्रकाश वेग है। इस समीकरण की सत्यता इसी बात से सिद्ध हो जाती है कि अगर हम v का मान बढ़ाते जाएं, यहाँ तक कि v का मान c के मान के बराबर कर दिया जाए, तो m ब्रैकेट v का मान अनंत के बराबर हो जाएगा। गतिमान पिंड के साथ जो गतिज ऊर्जा होती है वो उसका द्रव्यमान बढ़ा देती है। दूसरे शब्दों में ऊर्जा पदार्थ में परिवर्तित हो जाती है। ऊपर दी गई व्याख्यान गणित की भाषा में दी गई है। साधारण जीवन में भी हम इस परिवर्तन को अनुभव कर सकते हैं। जैसे पदार्थ को ऊर्जा में बदलते हुए हमने जलते हुए कोयले के रूप में देखा है। कोयले के जलने से हमें ऊष्मा ऊर्जा मिलती है। पदार्थ के ऊर्जा में बदलने के लिए बड़े ही साधारण उदाहरण हैं। अब हम ऊर्जा के पदार्थ में बदलने का उदाहरण लेंगे। जब हम इलेक्ट्रॉनों को विद्युत क्षेत्र द्वारा त्वरित करते हैं तो विद्युत ऊर्जा इलेक्ट्रॉन में प्रवेश कर जाती है और अपनी शक्ति का कुछ भाग इलेक्ट्रॉन को दे देती है। इसके परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा बढ़ जाती है और आइंस्टीन के दूसरे समीकरण के अनुसार इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान और गति दोनों ही बढ़ जाने चाहिए। दूसरा उदाहरण, जब किसी रॉकेट को अंतरिक्ष में भेजा जाता है तो मान लीजिए कि उसकी गति 11 किलोमीटर प्रति सेकंड है।
अगर विराम अवस्था में रॉकेट का द्रव्यमान 100 किलोग्राम है तो 11 किलोमीटर प्रति सेकंड के वेग पर रॉकेट का द्रव्यमान दशमलव पैंतीस मिलीग्राम बढ़ जाएगा। यहाँ यह बताना भी उचित होगा कि द्रव्यमान और ऊर्जा पदार्थ की दो एकार्थक रूप में संबंध विशेषताएँ हैं।